बोल्ड अंदाज के चलते अक्सर सुर्खियों में रहने वाली एक्ट्रेस पूनम पांडे हाल ही में सैम बॉम्बे संग शादी के पवित्र बंधन में बंधकर सुर्खियों में आई थी। पूनम ने अपनी शादी को काफी प्राइवेट रखा। गुपचुप तरीके से शादी करने के बाद इस कपल ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए 10 सितंबर को अपनी शादी की घोषणा की। शादी के बाद ये न्यूली मैरिड कपल HoneyMoon के लिए रवाना हुआ। पूनम पांडे पिछले हफ्ते ही HoneyMoon के लिए रवाना हुआ। अभी पूनम को उनके हस्बैंड सैम बॉम्बे के साथ एयरपोर्ट पर स्पॉट किया गया। इस दौरान पूनम अपने पति सैम बॉम्बे के साथ सिंपल लुक में नजर आई। उनकी मांग में सिंदूर था, हाथों में चूड़ा और गले में पूनम ने मंगलसूत्र पहन रखा था। लेकिन शादी के महज 13 दिन बाद ही पूनम पांडे और उनके पति के बीच अनबन की खबरें सामने आ रही हैं। खबरों के मुताबिक पूनम ने अपने पति के खिलाफ पुलिस में शिकायत की थी। रिपोर्ट्स की माने तो पूनम ने अपने हस्बैंड सैम बॉम्बे पर शारीरिक उत्पीड़न, धमकी देने और मारपीट करने के आरोप लगाए हैं। पूनम पांडे ने अपनी शिकायत में कहा कि सोमवार रात उनके पति ने उन्हें मॉलेस्ट किया और उनके साथ मारपीट की। इस बारे में आगे बताते हुए पूनम ने कहा कि सैम बॉम्बे ने उन्हें अंजाम भुगतने की भी धमकी दी है। पूनम की शिकायत के बाद उनके हस्बैंड सैम बॉम्बे को मंगलवार को गोवा में गिरफ्तार कर लिया गया है।